36 गड़ में आगामी विधानसपत चनाव को लेकर सभी पाठियों ने तैयारियां शुरू करती हैं जो से लेकर आरूप प्रित्यरूप का दौर भी जा रही है इसी कड़ी में पूर्प मुखमंधरी डौक्टर रमान सिंग ने बयान देते हुए कहा कि जैसे जैसे कांग्रस सरकार के दिन पूरे होते जा रहे हैं भुपेश पगेल अपना आपक होते जा रहे हैं साथ ही उन्होंने कहा कि एरपोर्ट में हमारे शेत्रिय प्रभारी के सम्बन में जो बयान दिया है उसे उनकी सोच का पता चलता है और मुखमंधरी पद पर रहते हुए उनकी भाश्रा इतनी आम अर्यादित हो सकती है इसके लिए मुझे आश्यर हो रहा है जैसे जैसे कामने सरकार के दिन पूरे होते जा रहे हैं भूपेज भगेल अपना अपक होते जा रहे हैं आज एरपोर्ट में हमारे शेत्री प्रभारी के सम्बन में जो बयान दिया उसके उनकी गहटिया सोच का पता चलता है मुख्यमंतरी पत पर रहते हुए किसी व्यक्ति की भासा इतनी अमर्यादित हो सकती है मुझे आश्यर होता है इसके बयान का पूरे भारती जन्दा पारटी घो निंदा करती है भूपेज भगेल ने मुख्यमंतरी की पत की गर्मा को समाक्तिया